हनुमान जी की कभी शादी भी हुई थी? हनुमान जी ने शादी किया था? हनुमान जी तो बाल ब्रह्मचारी हैं, है ना? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। चलिए, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखने में लगता है, जानते हैं इसके पीछे का एक रहस्य। एक्चुअली कथा ऐसी है कि हनुमान जी की शादी हुई थी। पहले तो पहले ये जान ले, हनुमान जी की शादी हुई थी, लेकिन थी कौन वो? <laughs> जी हाँ, उनकी पत्नी का नाम था सुवर्चला। अब सुवर्चला कौन है? सुवर्चला जो है वो सूर्य देव की कन्या थी। कथा इस प्रकार है कि जब हनुमान जी को नवनिधि का ज्ञान देने के बारे में सोचा गया तो सूर्यदेव ने जो है वो नवनिधि के पांच ज्ञान जो है वो तो उसे हनुमान जी को दे दिए, लेकिन अगला चार देने से उन्होंने मना कर दिया। बोला कि अगला चार मैं तुमको नहीं दे सकता हूँ, इसलिए क्योंकि इसके लिए तुमको विवाह करना पड़ेगा, क्योंकि ये विवाहित लोगों को ही मिल सकता है। अब हनुमान जी भी परेशान हो गए कि अब ये कैसे होगा। तो सूर्यदेव जी ने जो है वो खुद एक हल निकाला। उन्होंने अपनी बेटी सुवर्चला, जो कि ऑलरेडी तपस्या में ऑल टाइम लीन रहती थी, उन्हें मनाया कि तुम जो ना हनुमान से शादी कर लो। सुवर्चला मान गई, दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद भी जो है सुवर्चला चली गई तपस्या में लीन होने के लिए, और हनुमान जी जो है वो बाल ब्रह्मचारी ही रहे और उन्हें नवनिधि का ज्ञान जो है वो प्राप्त हो गया। कैसी लगी आपको जानकारी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखने के लिए धन्यवाद।